नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Bright agro classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। साथियों, आज अपन चर्चा करने वाले हैं spot counselling के ऊपर। साथियों, step by step A to Z सारी इंफॉर्मेशन आपको बताने वाला हूं, एंड तक कंप्लीट वीडियो आपको देखनी है। और मैंने पहले भी बता दिया, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आपकी spot counselling की जिम्मेदारी हमने ली है और हम आपको गाइड करने वाले हैं, ए टू जेड प्रोसेस आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको spot counselling करवानी है, क्योंकि ये साल का आपके पास अंतिम मौका है jet 2024 में कॉलेज लेने का। अगर इसमें एक माइनर मिस्टेक आपने कर दी तो आप फिर से कॉलेज से दूर हो जाओगे साथियों। तो ऐसी गलती आप ना कर पाओ, इसलिए बैक टू बैक हर टॉपिक पर आपको वीडियो देखने को मिलेगी spot counselling को लेकर, तो उसी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। आज का अपना टॉपिक रहने वाला है कौन करवा सकता है spot counselling, इसके क्या रूल्स है, क्या नियम सामने निकल के आए हैं, क्या क्या सावधानी आपको बरतनी है, वो मैं आपको बताने वाला हूं। एंड तक वीडियो आपको कंप्लीट देखनी है, है ना, ठीक है साथी। और अभी तक जुड़े नहीं हो चैनल से तो आज ही आप ज्वाइन कर लेना चैनल को, क्योंकि ऐसी ही अपडेट्स आपको मिलती रहेगी Bright agro classes पर। साथियों चलते हैं टॉपिक की ओर। आपकी GUIDELINE आई है जेट और प्री पीजी की कि कौन spot counselling में भाग ले सकता है, कौन कौन से दिशा निर्देश है जिनकी आपको पालना करनी है साथियों, वही आपको एक एक नियम बताने वाला हूं। एंड तक कंप्लीट जो भी रूल्स आपको देखने हैं और समझने हैं कि ये गलतियां आपको नहीं करनी। पहला रूल जो आया है सामने वो आया है कि अभ्यर्थियों का अंतिम ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु विकल्प फॉर्म भरने के समय उपयुक्त कॉलेज का चयन करने के लिए कॉलेजों की सूची, यहां पर कह रहे हैं कि सीट मैट्रिक्स आपको अवेलेबल करवाया जाएगा, उसी के हिसाब को आपको कॉलेजेस लगानी है। सीट मैट्रिक्स आपको मिल जाएगा, उसी के हिसाब से आपको कॉलेजेस यहां पर लगानी है। 23 तारीख से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी और मेरे हिसाब 27 तारीख आपके लास्ट डेट है फॉर्म भरने की spot counselling की, जेट और प्री पीजी वाले जो भी स्टूडेंट है वो। तो 23 तारीख पहले अपनी और वीडियोस आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहां पर क्या है, सीट मैट्रिक्स की बात ये कर रहे हैं और कह रहे हैं कि कॉलेजों की सूची रिक्त सीटों की सीट मैट्रिक्स के साथ निर्धारित प्रोफॉर्मा में मार्कशीट श्रेणी, जो भी आपकी मार्कशीट है श्रेणी, जो भी आपके अर्धसैनिक, जो मैंने कहा था ना कि आपके डिप्लोमा वगैरह लगते हैं, डिप्लोमा क्या सॉरी वो आपके सर्टिफिकेट है आर्मी वगैरह के और विडो कैटेगरी के, वो सारे जो भी सर्टिफिकेट है वो आपके पास कंप्लीट होने चाहिए, क्योंकि ये यहाँ पर रिक्वायरमेंट है। जिनके भी पास है ना उस सर्टिफिकेट वगैरह तो वो आपके कंप्लीट होने चाहिए। पुलिस वार्ड और अन्य संबंधित प्रमाण पत्र सहित सभी दस्तावेज तैयार रखना आवश्यक है। जो भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट आपके पास डॉक्यूमेंट्स होना अवेलेबल है। डॉक्यूमेंट्स की अपनी दूसरी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। दूसरा रूल है, विकल्प प्रपत्र की फीस के सफल भुगतान के बाद महाविद्यालयों के चयन एवं अन्य भरी गई सूचनाओं में परिवर्तन की अनुमति नहीं दी जाएगी। अगर आपने एक बार कॉलेजों का क्रम लगा दिया उसमें फिर चेंजेस होने की कोई संभावना यहां पर नहीं है। आपके मैसेज आते हैं कि सर हमने वो कॉलेज वहां पर लगा दी थी, अब क्या चेंज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अगर आपने यहाँ पर कॉलेजों के क्रम में कोई मिस्टेक कर दी तो आप उसमें चेंजेस नहीं कर पाओगे। अगर एक बार आपने फीस जमा करा दी और कंप्लीट आपने कॉलेज लगा दी तो यहाँ पर चेंज कर पाना क्या होगा साथियों, मुश्किल हो जाएगा। तो गलती नहीं करनी, इसलिए तो बोल रहा हूं कि चैनल को आज ही ज्वाइन कर लेना, ताकि आपकी जो भी डाउट्स है, जो भी प्रॉब्लम्स है, कैसे काउंसलिंग करवानी है, कौन कौन सी कॉलेज लगानी है, नॉर्मल पर लगानी है, पेमेंट पर लगानी है, वो आपको गाइड करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं सारी चीजें। दूसरा आपका ये हो गया। तीसरा है प्रवेश प्रक्रिया की क्रमबद्ध प्रक्रिया तो अंतिम ऑनलाइन काउंसलिंग की नवीनतम अनुसूची को आधिकारिक वेबसाइट, जो भी आपकी वेबसाइट है जेट दो हजार चौबीस डॉट कॉम, यहां पर आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। इस साइट पर आपको बार बार विजिट करना है। अगर आप विजिट नहीं करते हो तो आप हमारी वीडियोस देखते हो तो आपको विजिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमारी टीम यहां पर विजिट करती है और आपको इंफॉर्मेशन दे देगी सारी। ऑनलाइन विकल्प फॉर्म भरने के समय जमा शुल्क पांच हजार रुपए आपके लगने वाले हैं। काउंसलिंग में कॉलेज शुल्क में समायोजित किया जाएगा। मान लो अगर आपने पांच हजार रुपए काउंसलिंग में जमा करवाए और आपको कॉलेज मिल गई तो वो फीस आपकी कॉलेज फीस में जमा की जाएगी, वहां पर ही सेटल की जाएगी, आपको वापस नहीं मिलने वाली है। हाँ, जिनको कॉलेज नहीं मिलेगी उनको वापस हो जाएगी। और अगर आपने यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज लगा दिए और अगर आपको वो मिल जाती है तो आपको पैसे वापस नहीं मिलेंगे। प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लिया तो भी पैसा वापस नहीं आएगा, ये ध्यान रखना। यहाँ पर ये रूल्स है, यहाँ पर नियम है इनके, ठीक है। निर्धारित अवधि के भीतर कॉलेज में आवंटन के बाद प्रवेश प्रक्रिया को पूरा नहीं किया तो विकल्प फॉर्म शुल्क के रूप में पांच हजार जमा कर लिए जाएंगे। और अगर आपको कॉलेज मिल जाती है और आप एडमिशन नहीं लेते हो तो भी आपकी फीस जमा हो जाएगी, वापस आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। कॉलेज मिलने के बाद में आपकी जरूरी है रिपोर्टिंग करवाना वहां पर। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वह केवल उन्हीं कॉलेजों को चुने जिनमें वह प्रवेश लेना चाहते हैं। यदि अभ्यर्थी निर्धारित तिथि को आवंटित महाविद्यालय में रिपोर्ट नहीं करता है तो विकल्प फॉर्म की फीस पांच हजार रुपए जब्त कर ली जाएगी। आपको वही कॉलेजें लगानी है जहां पर आपका जाने का मन हो, फालतू की एक्स्ट्रा कॉलेज ना लगाए, इनका कहने का मतलब है। और आपको कॉलेज मिल जाती है तो आपको फिर कॉलेज में रिपोर्टिंग करवाना अनिवार्य है, वहां पर जाना है और एडमिशन लेना है। अगर नहीं लेते हो तो पांच हजार रुपए आपके जब्त कर लिए जाएंगे, ये ध्यान रखना वहां पर। फिर आपका रूल, ऑनलाइन विकल्प फॉर्म शुल्क पांच हजार रुपए उन्हीं अभ्यर्थियों को वापस किया जाएगा जिन्हें अभ्यर्थियों को किसी भी कॉलेज में आवंटित नहीं हुआ। यह प्रवेश प्रक्रिया समाप्त होने के बाद अभ्यर्थी द्वारा आवेदन फॉर्म भरे गए बैंक खाता संख्या में पांच हजार पुनर्भुगतान किया जाएगा। पांच हजार रुपए उन्हीं स्टूडेंट्स को वापस दिए जाएंगे जिनको कॉलेज नहीं मिलेगी, ठीक है। और उसी अकाउंट में आपकी जो फीस रिफंड होगी जिस अकाउंट से आपने पेमेंट किया है, तो ये भी यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि आपका पैसा सुरक्षित है। अगर आपको कॉलेज नहीं मिलती है, कॉलेज मिल जाती है, कॉलेज फीस में आपका जो पेमेंट है वो सेटल कर दिया जाएगा। ये चीज भी यहाँ पर इन्होंने मेंशन की है। यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा प्रवेश प्रक्रिया के दौरान अथवा ऑनलाइन विकल्प फॉर्म भरते समय गलत सूचना दी जाती है तो उसका प्रवेश तत्काल किसी भी स्तर महाविद्यालय अथवा जेट कार्यालय स्तर पर निरस्त किया जा सकता है। एडमिशन लेते टाइम या फॉर्म फिल करते टाइम आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन, सही जानकारी अवेलेबल करवानी है। ऐसा नहीं कि ओबीसी का स्टूडेंट है और एसटी की सीट पर वहां पर काउंसलिंग करवा रहा है, ऐसी गड़बड़ अगर पाई जाती है और अगर आप पकड़ में आते हो तो आपको कॉलेज से वंचित कर दिया जाएगा और आप भविष्य में जेट का एग्जाम भी नहीं दे पाओगे। ये चीज इन्होंने यहाँ पर कही है। तो आपको ऐसी कोई भी गलत इंफॉर्मेशन यहाँ पर अपलोड नहीं करनी है।
और प्रवेश लेते जब लेने जब आप जाओगे कॉलेज के अंदर तो आपके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होने चाहिए, कोई भी फर्जी डॉक्यूमेंट्स आप साथ में ना लेके जाओ, इन्होंने ये चेतावनी यहाँ पर दी है साथियों। ठीक है, फिर है रक्षा अर्धसैनिक पुलिस वार्ड से संबंधित अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि ऑनलाइन विकल्प फॉर्म जमा करने से पहले वेबसाइट पर उपलब्ध जेट प्री पीजी एवं पीएचडी 2024 के निर्देश पुस्तिका में दी गई उनकी प्राथमिकता एवं श्रेणी को पढ़ने और समझने की सलाह दी जाती है। जो भी विडो कैटेगरी के अंदर आते हैं और आर्मी का कोटा लगता है, पुलिस का जो कोटा है, उनको यहाँ पर ये कह रहे हैं कि अपनी जो बुलेटिन है jet 2024 की GUIDELINE है, उनको जो प्राथमिकता दी गई है वहां पर जाकर आपको कंप्लीट वो चीज पढ़नी है, एक बार जानकारी लेनी है कि कैसे कैसे आपकी जो प्रोसेस है वहां पर क्या क्या कोटा आपको दिया गया है, कौन कौन सी प्राथमिकता आपको दी गई है, तो वो चीजें आपको पढ़ने की सलाह दी जाती है। एक बार वहां पर आपको जाके कंप्लीट बुलेटिन पढ़ना है, पढ़ने समझने की सलाह दी जाती है। अतः इन अभ्यर्थियों को दिया गया प्रवेश किसी भी स्तर पर गलत सूचना प्रस्तुत करने के कारण रद्द किया जा सकता है और आपको किसी भी प्रकार की रॉन्ग इंफॉर्मेशन नहीं देनी है। मान लो किसी के प्रायोरिटी फिफ्थ लग रही है और वो लगा रहा है सेवंथ या फिर प्रायोरिटी टू, तो वैसी इंफॉर्मेशन अगर आप दोगे तो आपका प्रवेश यहाँ पर निरस्त किया जा सकता है। जो भी आपके पास आर्मी कोटा है, जो भी आपके पास कोटा है, वो आपको सही तरीके से यहाँ पर लगाना है, वही आपको मेंशन करना है, रॉन्ग इंफॉर्मेशन आपको नहीं देनी। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि ऑनलाइन विकल्प फॉर्म भरने से पहले jet 2024 निर्देशनों को ध्यान से पढ़े और समझे। फॉर्म फिल करने से पहले आपको सभी जो भी इनके GUIDELINE है उनको पढ़ना है, उसके बाद में आपको फॉर्म फिल करना है। यही चीज ये बता रहे हैं और अपनी वीडियो आ चुकी है कि अब कब से आपकी काउंसलिंग होगी, कौन कौन से फॉर्म कब कब भरे जाएंगे, वो चीज हमने बता दी है। तेईस तारीख से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी, मतलब फॉर्म स्टार्ट होंगे तेईस तारीख से, ठीक है, ये चीज मैंने बता दी पहले। अभ्यर्थियों को निर्देशित किया जाता है कि वह अपना मोबाइल फोन जिसमें पंजीकरण के समय दिया गया पंजीकरण मोबाइल नंबर हो आवश्यक लाए, क्योंकि इसका उपयोग संबंधित कॉलेज में रिपोर्टिंग के समय ओटीपी सत्यापन के लिए किया जाएगा। ओटीपी अभ्यर्थियों के पंजीकरण मोबाइल नंबर और पंजीकृत ईमेल आईडी पर भेजा जाएगा। जो भी आप ईमेल आईडी लगाओगे, आप अपना मोबाइल नंबर लगाओगे फॉर्म में, वो आपको मोबाइल वहां पर लेके जाना है, ईमेल वहां पर रहेगी, उसमें आपका सत्यापन करने के लिए अगर आपको कॉलेज मिल जाती है तो उनकी वहां पर आवश्यकता पड़ने वाली है। तो ये विद्यार्थियों के लिए GUIDELINE थी स्पोर्ट काउंसलिंग को लेकर, जेट प्री पीजी और पीएचडी को लेकर, जो मैंने आपको बता दी है। अब कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी करने हैं, क्या क्या आगे प्रोसेस रहने वाली है, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही कर लेना, क्योंकि बैक टू बैक आपको हर टॉपिक पर वीडियोस देखने को मिलने वाली है। बात करें, ये रहने वाली अपनी इंस्टाग्राम आईडी BRIGHT AGRO अड़तालीस पैंतालीस या BRIGHT AGRO CLASSES। आप यहाँ पर किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन लेने के लिए यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि कोई भी अपडेट आता है, वीडियो हो सकता है कि दो चार मिनट लेट हो जाए आने में, लेकिन यहाँ पर जो है अपने हैंडल पर वहां पर कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको अवेलेबल करवा दी जाती है कि क्या-क्या प्रोसेस आपको करना है, कौन-कौन सी सावधानी आपको रखनी है, कौन-कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी, वो चीजें हम आपको गाइड करते हैं ताकि किसी भी विद्यार्थी के द्वारा रॉन्ग इंफॉर्मेशन ना दी जा सके साथियों। तो ये चीज आपके रहने वाली है, कंप्लीट रूल्स मैंने आपको बता दिए हैं। और अगर आप भी चाहते हो कि सर हमें भी सही तरीके से इस बार काउंसलिंग करवानी है तो आज ही ज्वाइन कर लेना bright agro classes. Free of cost आपको सारा गाइडेंस मिलने वाला है और आपको बताया जाएगा किस प्रकार से आपको काउंसलिंग करवानी है साथियों। तो ये चीजें आपकी आ चुकी है, मैंने आपको बता दी है रूल्स वगैरह और कंप्लीट वीडियो डॉक्यूमेंट्स की आपको देखने को मिल जाएगी। काउंसलिंग से पहले आपको तमाम वीडियोस हर टॉपिक पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो अपन मिलेंगे साथियों अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।